नागपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई यह नजर डालते हैं नागपूर की विवित हल्चल पर विकास के इंजन के चालक बने केवल एक यात्री बनकर नह रह जाए उक्तविचार सेवा निवृत्त मेजर जनरल अनिल बाम ने सिये चातरों को संबोधीत करते वे वेक्त किये हाल ही में ICAI भवन धन्तोल इनागपूर में दो दिव सिये सिये चातर सम्मिलन का आयोजन किया गया था सम्मिलन के उद्गाटन सत्र के मुख्यातिती के रूप में अनिल बाम उपस्थित थे सम्मिलन का विशे तुगेदर टुवट्स तुमारो था सिये चातर सम्मिलन का आयोजन चातर काउशल समवर्धन बोल्ड अध्यन बोल्ड ICAI नई दिल्ली द्वारा किया जाता है बाम ने कहा कि सिये चातर कल के स्थम्भ है सेना के एक अनुभवी व्यक्ति की रूप में उन्होंने कहा कि राष्टर की ताकत दो पहलिवे से आती है सुरक्षा प्रानारी और अर्थवेवस्ता एक भारतिय नागरिक के लिए हमेशा एक मात्र मंत्र राष्टर पहले आता है होना चाहिए क्रिकेट और देश्वक्ति हमारे देश के दो जुनुन है प्रतिक व्यक्ति को जरूरतों चाहतों और इच्छाओं का परिक्षन करना चाहिए और उसी के अनुसार जीवन के लक्षों का पीछा करना चाहिए उन्होंने चातरों से वित्तिय अखंडता सुनिश्चित करने पर ध्यान केंद्रित करने और यह याद रखने का आगरा किया कि पारदर्शिता और सच्चाई सीये पेशे के दो अन्मुल रतने है रक्तदाता जीवन दाता होता है इसी बात को ध्यान में रखते वे नंदनवन स्टित कैनरा बैंक परिसर में आयोजित रक्तदान शीविर में रक्तदाताओ के प्रती कुरुतग्यता व्यक्त करते वे उनका जीवन दाता सम्मान प्रदान कर स्नेहिल सतकार किया गया समस्तर अक्तदाताओ बैंग की प्रबंदक गारगी वशिष्ट एवं कला मंच के सयोजक नरिंदर सतीजा के हस्ते को डोनर कार्ड प्रशस्ति पत्र एवं स्मुरूती चिन्न प्रदानकर सम्मानित किया गया साथी सफल आयोजन हेतु प्रबंदक गारगी का स्मुरूती चिन्न प्रदान कर अभिवादन किया गया शिविर में जियस के ब्लड सेंटर के मेडिकल ओफिसर डॉक्टर आशिश खंडिलवाल एवं टीम ने सेवाय दी आभर डॉक्टर श्वेता खंडिलवालने माना कारेकरम में कंचन कोरे, यामिनी फाई, ग्यानेश्वर खेताडे, रोशन फंडी, रजत, पल्लवी तारेकर, गुड्डु मोन, अधिका विशेश योगदान रहा हिंदी सहित्य में निराला, जैशंकर प्रसाथ, महादेवी वर्मा, और सुमित्रा नंदन पंत की तरह, चायवादी यूग को स्थाफित करने वाले, और क्या भुलू क्या याद करू, नीड का निर्मान, फिर बसेरे से दूर, दश द्वार से सोपान तक, गद्य सहित्य के साथ-साथ काव्य में नीश्या निमंत्रन, तेरा हार, मधुशाला, मधुकलश के रचेईता, शिरेश्टवाचक कवी परंपरा के अग्रनी डॉक्टर हरिवन शराय बच्चन को उनकी 19-वी पुन्यतिती पर अर्विंद इंडो पबलिक स्कूल ने श्रद्धा सुमन स्कूल के प्राचारे राजेंद्र मेश्रे ने हिंदी साहित्य पूरुष डॉक्टर हरिवन शराय बच्चन को अपनी श्रद्धान जली दी, हिंदी साहित्य को अपनी लेखनी से समरुद्ध बनाने वाले डॉक्टर हरिवन शराय बच्चन का जन्म प्रयागराज के साथ को एक कायस्त परिवार में हुआ था संस्कुरूत उर्दू और अंग्रिजे में समान अधिकार रखने वाले हरिवन शराय इलाबाद विद्यापीट में रगुपति साहय फिराग गोरकपुरी के समकालिन थे पहली पत्नी के निधन के बाद तेजी सूरी से उनका दूसर की सराहना की विदर्ब के 13 लाक व्यापारियों की अग्रणी एवं शिर्ष संस्था नाग विदर्ब चेंबर ओप कॉमर्स ने आगामी संभावित कोरोना संक्रमन की तीसरे लहर को देखते वे चेंबर सभागरों में पदादिकारियों की सभा हुई सभा में प्रदान मंत्री नरेंडर मोदी मुख्य मंत्री उद्धो ठाकरे एवं केंद्रिय मंत्री सडक परिवन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गड़करी को प्रतिवेधन प्रेशित कर व्यापारियों को कुवीड वैक्सिन का तीसरा डोज देने की मांगी चेंबर के अध्यक्ष अश्वीन प्रकाश अगरवाल मेहाडिया ने कहा कि गतवर्ष कोरोना संक्रमन की दो लहरों के कारण देश ने बहुत अधिक जन धन की हानी उठाई है तता कोरोना महामारी के संक्रमन के कारण आर्थीक विकास पर भी बहुत बुरा असर हुआ है प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी, मुख्य मंतरी उद्धव ठाकरे एवं नितिन गड़करी ने दूसरी लहर को रोकने के उपायों में कोरोना संक्रमन के बचाओं के साथ साथ वैक्सिनेशन बढ़ाने पर भी जोर दिया था अब वर्तमान में देश कुरोना वाइरस के वेरियंट ओमिक्रोन के कारण संक्रमन की तीसरी लहर से जूज रहा है ओमिक्रोन वाइरस गत वेरियंट से बहुत अधिक खतरनाक और तेजी से फैलने वाला है जिन लोगों के दोनों डोज मई 2021 से पहले हो चुके ऐसे नागरिकों को पुना संक्रमन का खतरा बहुत अधिक है दयानंद पारक्स्तीत भाचपा कार्याले में पूर्वस्ताई समिती अध्यक्षय विरेंद्रिक कुक्रेजा ने शिक्षा महर्षी दादा विजय केवल रामानी का जन्मदिन पर सतकार किया राजकुमार केवल रामानी स्कूल में दादा केवल रामानी का भव्य स्वागत हुआ इस कारेकरम में उत्तर मंडल अध्धक्ष संजय चौधरी सभापती महिंद्र धन्विजय नगर सेविका सुष्मा चौधरी डॉक्टर विंकी रुगवानी दादा प्रीतम मत्रानी वार्ड अध्धक्ष मनिश दास्वानी जगदिश वंजानी सूरेश पमनानी ओम सेवानी पूजय मोरियानी समर्थ चिराग गोधानी आधिकार्यकरता उपस्तित थे। विनोद मंडपे, माया गजबिये, अंकुष भोते, रविंद्र इटकेलवार, छूटु निर्मलकर, लक्षमन बाडबुदे, अलकाताई दलाल, अमित पतेल, तैसिलदार चैताली सावन, नयब तैसिलदार जाधव, श्रीमती बड़वार आधि उपस्तित थे। सिकंदराबाद दर्भंगा, सिकंदराबाद एक्सवरेस ने एक अतिरिक्त AC3 कोच की सुविधा स्थाई रूप से उपलब्द कराई जा रही है, जो सिकंदराबाद से 22 जनवरी से तता दर्भंगा से 25 जनवरी से जोड़ा जा रहा है। इस सुविधा की उपलब्दता से अधिकाधी कियात्री लाभनवित होंगे। और स्पाट्यकरम की दिक्षारंब कार्यकरम की अध्यक्षाता करते वे संबोधित कर रहे थे। के सनातक नयाधिकारी बनकर समाज को श्रेष्ठ नयायमुक्त जीवन देने वाले विधी व्यवसाई तथा बेहतर नागरिक बनकर निकलेंगे। प्रोफेसर शुकल ने कहा कि सर्वच्च नयायले के नयमुर्ती भुशन गवई ने विधी शिक्षा के विध्यार्दियों को मार्गदर्शन प्रदान करने की सहमती प्रदान की है। देश के व्यापारियों की दीन प्रती दीन बढ़ती समस्याव। की नोटिस एवं सरकारी तुगल की आदेशों का पालन करने में बीत रहा है। इन सबसे परेशान होकर अब इन सभी महत्व बुर्ण मुद्धों पर व्यापारियों की बीच देश का अब तक का सबसे बड़ा जन्मत संग्रह कराने की गोशना करते वए Confederation of All India Traders कैट ने आगामी एक फरवरी से 28 फरवरी तक देश भर में व्यापारी सब्वा द्राष्ट्री अभियान चलाने की गोशना की है। इसके अंतरकत कैट के शिर्ष नेताओ की टीम देश के सभी राज्यों के विभिन बाजारों के व्यापारिक संगटनों से द्वार से द्वार तक संपर्क कर प्रत्यक व्यापारी की समस्या पर विस्त्रूत चर्चा करेगी। साथी उनकी समस्याओं के लिए जन्मत का टीका करन के लिए ओनलाइन और ओफलाइन दोनों पद्दतियों से पंजी करन किया जा सकता है इसी तरह ड्राइव इन वैक्सिनेशन केंदरों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से जादिक आयू के सभी नागरिकों को कोवी शिल्ड के जरीए टीका करन किया जाएगा यह जानकारी चिकित साथ स्वास्थ अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयू वर्ष के नागरिकों के लिए कोवी एक्सिन का पहला और दूसरा डोध मेडिकल कॉलेज डॉक्टर बाबासाइब आमबेटकर अस्पताल कामठी रोड वस्वरगिय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल गांधी नगर मनपा स्थ्री अस्पताल पाचपाउली और प्रगती हौल दिगोरी में उपलब दे मनपा प्रफाक तीस ताजबाक शरिफ के अउलिया नगर में नाला पूरी तरह जाम होने के कारण रहवासी नागरिकों के घरों में गंदा बदबुदार पानी गुस गया है मालुम रहे कि बरसात का मौसम अभी शुरू नहीं है फिर भी इतनी भयंकर सिती उत्पन्न हो गई है जाहिर तोर पर नागरिकों को गंदगी मच्छर पनपने वाले कच्रे से भरे वातावरन में जिन्दगी बितानी पड़ रही है इस भयंकर गंदगी के सामराज जिसे छोटे बच्चे हो या बड़े बुजुर्ग सभी को विविद बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है कोरोना जैसी प्राकृतिक महा आपदा के चलते नागरिकों के स्वास्त के साथ खिलवार किया जा रहा है इस जानलेवा समस्या को लेकर AIMIM ने मनपा के नहरुनगर जोन की आयूक राउत को ग्यापन सौप कर इस भिशन समस्या से अवगत कराया हालात को ध्यान में रखकर रहुत ने मनपा के स्वास्त विभाग के सफाई कर्मचारियों को युद्धकालिन ततपरता के साथ नाला सफाई का काम शुरू करने का आदेश जारी किया है लेकिन अगर जल्द सफाई की कारवाई नहीं शुरू की गई तो AIMIM के कारे करताओं ने तिवर आंदोलन करने की चिताओं नी थी ग्यापन सौपने वाले प्रतिनीधी मंडल में शकिल पतिल, इशाक मंसूरी, दक्षिन के अध्धिक्षय शोय वेहमत, महासचिव सोहिल शेख, हाजी रियाज शेख, प्रवक्ता इकबाल हसन, सोहिल खान, आदी मजलिस के कारे करता शामिल थे महाराश्च्व प्रदेश कॉंग्रेस अध्धिक्षय नाना पटोले ने भारत की लोग प्रिये प्रधान मंत्री, नरेंद्र मोधी को फटकार लगाते हुए कहा, मोधी को मैं मार सकता हूँ और गाली भी दे सकता हूँ ये विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है और इसकी जांच की जानी चाहिए, पीम का अपमान देश, भारतवासियो, सविधान और लोग तंत्र का अपमान है, विधायक समिर मेगे सहित भाचपा के सैक्डो कारे करताओने वाडि थाना के पी आई ललिता तोडासे स नाना पटोले पर कानूनी कारवाई कराने की गुहार लगाई है, विधायक समिर मेगे, विजे गन्थाले, पुर्वनगर सेवक और भाचपा, वाडिय अध्यक्ष, केशो बांदरे, आनंत कदम, कलपना सकदेव, जोती बोर कर, सुजित नितनावरे, गजानन रमेकर, कमल क सानोजे, राकेश मिश्रा, नितिन अत्सल, प्रकाश डावरे, मंगेश खोबरागडे, कैलास मन्था पुर्वार, कमलाकर इंगले, योगेश शेंडे, अक्षे तिडगे, इशान्त राउत, आदी भाचपा कारेकरता, एवं पदादिकारी गण, मुख्य रुपस्य उपस् इस तरह की भाशा प्रयोक से संपुर्ण देश में कॉंग्रेस के नाना पटोले का विरोध हो रहा है, उसी के चलते कनहान में भी भाचपा की ओर से 18 जन्वरी को भाचपा के सैकड़ों पदादिकारी, नगर सेवक और कारेकरताओं में तीवर नाराजगी दिखाई दी, ज जो कनहान थाने के बाहर पटोले की खिलाफ नारेबाजी कर थानेदार विलास काले को नीवेदन भी सौपा गया, जिसमें पटोले के खिलाफ एफायार कर उन्हें गिरफतार करने की मांग की गई, नारेबाजी करते समय भाचपा के पारशिवनी तालुका अध्धिक्ष अ अंदोलन कारियों ने कहा, दो महा सिगनल NCC का वार्षिक साथ दिफसी प्रशिक्षन शिविर हाल ही में कवी कुलगुरू Institute of Technology and Science किट्स राम्टेक में आयुजित किया गया था, ये सयुक्तरूप से किट्स राम्टेक और नरेंदर तीड के कॉलेज द्वरा आयुजित किया प्रशिक्षक सुभेदार चंदन सिंग, हवलदार आरपी सिंग, सचेन शिवाले और अन्य अधिकारियों ने सशस्त्र बलो, अभ्यास, हतियार प्रशिक्षन, मानचित्र पढ़ने, फिल्ड क्राफ्ट, युद्ध शिल्प, कम्यून क्राफ्ट पर मार्गदर्शन प्रद इस दोरान पौधारों पन मरक्तदान शिवर का योजन किया गया, प्राचारिय डॉक्टर अविना श्रीखंडे, डीन डॉक्टर पंकच अस्टनकर, संटी की प्रिंसिपल संगिता टक्का मोरे, लेफटिनेंट करनल डीबी राय द्वारा, विजेता और उपविजेता महनरा जिले में जारी जिला परिशत पंचाय चुनाओं में कारे करताओं के बीच कहे, पंतर प्रधान नरेंद्र मोधी को में गाली दे सकता हूँ और मार भी सकता हूँ, इस वक्तव्वे से समुचे भाच्पा में तिवरा संतोष की लहर के साथ ही, कॉंग्रेस प्रदेश कर नाना पटोले पर अपराद दर्च कर कड़ी कारवाई करने की मांग की गई, तथा सव्वेधानिक पत पर रहते हुए नाना पटोले ने अपने दिवालिया पन का परिचय दे कर देश के पंत प्रधान पर अभधर टिपणी तथा उन्हें मारने की बात उनके बुद्ध का परिचय देती है, समाज में अपने करतवय से उतर पुतल मचाने वाले नाना पटोले पर आपराधिक मामला दर्च करानी का निविजन थानेदार मारूती मुलुक को सवपा गया, इस आउसर पर नगर सेवक तुशारु माटे, अमिज जोडा पे, सोनु नावधिंगे, इमेश्वर लिखार, पिंटु साथ पुते, शंकर खड से, अभिशक साथ नरिंद्र ठाकूर, निलकंठ खड से, निखिल पोट भरे, प्रमुत पीमफले, दीवाकर नारेकर, आधी प्रमुकता से उपस दिथे। जन्ता की सेवा के लिए शौपेटी लोकारपन विधायक समिर मेखे के हातों किया गया, वही वानाड उंगरी प्रभाक आठ श्री गनेश हनुमान मंदिर में मित्र परिवार के साथ केक काट कर अपना जनम दिन मनाया, इस आउसर पर सामाजिक कारे करता और लल्लु साई प आलकल लेंड सभापती मुन्नी आदव, पुर्वसर पंच, सतिश शाहकार, बांधकाम सभापती आभाकाले, पानेपुरोठा चाया कराड कर, शचिन मेंजोगे, गोलु ताजने, संजना दल दल, अनुसोया पेरसे, संगीता कुकडे, शुरूशी कोरडे, राजु और भाजपा के कार्य करता बड़ी संख्या में उपस्तित थे, नागपुर का टूरिस्ट स्पोर्ट कहे जाने वाले फुटाला ताला परेसर को, जहां अत्याधोनिक विकास के साथ सुसजित करने का कार्य जारी है, वही आज इस परेसर को सुशोभित करने में एक और नई वजनी टन और चार टन भार वहन क्षम्दावाले इस हेलिकॉप्टर में ततकालिन राष्टापती एपीजे अब्दूलकला, ततकालिन प्रिधान मंतरी, नर्सिंग राओ एवं अटल बिहारी बाचपई सफर कर चुके हैं, मल्टी रोल M18 हेलिकॉप्टर में बाथरूम सह इस उद्देश्यों से नागपुर का टूरिस स्पॉट कहे जाने वाले फुटाला तलाप परिसर में वायो सेना के काफी लगाएक हेलिकॉप्टर आज स्थापित किया गया है, अब फुटाला तलाप परिसर में आने वाले पर्याटन प्रेमियों को नस्दिक से इस प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्षय नापटोले के खिलाफ भाच्पा ने ताओ द्वरा की जा रही बयान बाजी को अनरगल आरोब बताते हुए कॉंग्रेस ने भी पटोले के समर्थन में मोर्चा खोल दिया है, कल विवित्थानों में भाच्पा पदाधिकारियों के खि मांग करने वाली कॉंग्रेस ने बुधवार को भी भाच्पा के खिलाफ अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखा। प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्षा नाना पटोले द्वारा भंडारा में पंचाय चुनाव प्रचार के दोरान कतित तौर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के प्रतिक कहे गए अपशब्दों को लेकर भारती जंता पार्टी ने भी आकरमक रवया अक्तियार कर लिया है एक दिन पुर्व नाना पटोले के खिलाफ की गई बयान बाजी के बाद तूसरे दिन भाचपा विधाय को वपदाधिकारियों का एक प्रतिनी धी मंडल नागपुर पुलिस कमिशनर से मिला और उनसे नाना पटोले के खिलाफ मामला दर्च करने की मांग की प्रतिनी धी मंडल में भाचपाश और अध्यक्षय विधायक प्रविन्दट के कृष्णा खोपड़े, विकास कुम्भारे, पुर्व विधायक ग्रीश व्यास, अनिल सोले, प्रदेश उपाध्यक्षय संजे भेंडे, महामंत्री बाल्या बोरकर, प्रदेश प्रवक्ता प्रशासंद्वारा जारी गायडलाइन्स का पालन ना होता देख, शहर पुलिस जोन 2 डिसी पी विनिता शाहू ने दलबल के साथ, मंगलवार शाम को सिताबडी में रोट वाले क्षेत्र में ओचक निरिक्षन किया, जब वहां अचानक पुलिस ही पुलिस नजराने लगी शहर पुलिस आयकता मितेश कुमार के निर्देश पर शहर पुलिस डिसीपी जोन टू वीनिता शाहों के नेतरुत्व में सिता बड़ी पुलिस निरिक्षक वो पुलिस कर्मियों ने में रोट का आउचक निरिक्षन किया और कोविट संबन्दी गाइडलाइन्स का पालन ना करते दिख रहे नागरी को वो होकरों एवं दुकांदारों को नियमों का उलंगन करने के चलते दंडित किया पुलिस अधिकारियों वो कर्मचारियों ने नागरी को होकरों एवं दुकांदारों से भिड़ ना करने की हिदायत दी तथा नियमों का पालन करने की अपिल भी तब तक देखते रहिए BKB News नमस्कार